हरिओम दोस्तों नमस्कार, मैं मनोरंजन, इस video में आपका स्वागत है। दोस्तों ये एक सोलह Slot वाला स्टार्टर है। इसमें जो खांचा देख रहे हैं ये खांचा सोलह Slot है नहीं ये, और उसका स्टार्टर का साइज एक इंच एक सूत है। इस इस मोटर का इनर डाई एक इंच छः सूत और आउटर डाई तीन इंच। तो दोस्तों सबसे पहले हम कॉइल बनाएंगे, रनिंग कॉइल, दो रनिंग कॉइल और दो स्टार्टिंग कॉइल बनाएंगे। रनिंग कॉइल का साइज है ट्वेंटी इंच गोलाई में। पहले दो कॉइल बनाएंगे रनिंग का। ये पहला कॉइल, इसमें चार सौ बीस टर्न दिया जाएगा और S W G thirty five copper, उसको अच्छे से बांध देंगे। हो गया, हो गया दोस्तों। ये एक बार घुमाने से दस राउंड बन जाता है, इसलिए जल्दी हो जाता है। उसको दोनों तरफ धागा से बांध दिया है। फिर उसको बिना काटे दूसरा कॉइल बनाएंगे, सेकंड कॉइल। ये भी चार सौ बीस टर्न दिया जाएगा। रनिंग का दो कॉइल और स्टार्टिंग का दो कॉइल बनाना पड़ेगा। ये दो pole वाला मोटर है। ये हो गया दोस्तों, चार सौ बीस टर्न हो गया। उसको भी ठीक अच्छी तरह से बांध लेंगे धागे से दोनों तरफ। उसके बाद फर्मा से निकाल लेंगे उसको। और ये दो कल हो, हो गया, दो कॉइल, ये रनिंग का दो कॉइल हो गया है। उसको फिर थोड़ा लूज करके हम फर्मा से निकाल देंगे। ये देखिए दोस्तों, ये रनिंग का दो कॉइल बन गया। अब स्टार्टिंग का दो कॉइल बनाना है। ये तीन सौ अस्सी टर्न दिया जाएगा। ये स्टार्टिंग का पहला कॉइल, उसका लंबाई एक इंच थोड़ा कम रहेगा उससे। ये तीन सौ अस्सी टर्न दिया जाएगा। S W G thirty five copper.
बस हो गया दोस्तों, ये तीन सौ अस्सी टर्न हो गया। उसको धागा से अच्छी तरह से बाँध देंगे। इससे कॉइल का डिस्टेंस दोस्तों उन्नीस इंच है, वो था रनिंग का था बीस इंच और ये स्टार्टिंग का उन्नीस इंच कॉइल का डिस्टेंस व गोलाई कहते हैं उसको। दोस्तों इसमें से स्टार्टिंग का दूसरा कॉइल बनाएंगे। इसमें हम एक सौ पच्चीस टर्न देंगे, उसके बाद एक पहला आ, लूप निकालेंगे, फिर एक सौ पच्चीस टर्न देंगे, फिर एक लूप निकालेंगे, फिर लास्ट में एक सौ तीस टर्न में हम काट देंगे। तो टोटल हो गया तीन सौ अस्सी टर्न। दोस्तों ये है दूसरा लूप। दोस्तों फर्स्ट लूप में वाइट वायर जॉइंट करेंगे और सेकंड में रेड और थर्ड में ब्लैक वायर जॉइंट करेंगे। ये एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस और एक सौ तीस टर्न टोटल हो गया तीन सौ अस्सी टर्न। दोस्तों ये तीन लूप निकल कर आ गया है। अब दोनों तरफ कॉइल को बांध लेते हैं अच्छी तरह से और फर्मा से निकाल लेंगे। हो गया दोस्तों। अब थोड़ा प्लस से लूज करेंगे और फर्मा को निकाल लेंगे। प्लस के सहायता से उसको लूज कर देंगे। लूज करने से फर्मा आसानी से निकल जाएंगे। ये दो कॉइल जो स्टार्टिंग का कॉइल है। पहला कॉइल में दोस्तों ये है रनिंग का दो कॉइल और ये है स्टार्टिंग का दो कॉइल। पहले स्टार्टिंग का दो कॉइल रख लेते हैं। सबसे पहले रनिंग का जो कॉइल है उसको इंस्टॉल करेंगे। देखिए दोस्तों, सबसे पहले स्टार्टर में एक से छः डालना पड़ता है। एक से छः कोई भी Slot में पहले डाल दीजिए, उसके बाद Slot पेपर लगा दीजिए इस तरह, बस हो गया। फिर वहाँ से छः Slot गिन के एक दो तीन चार पाँच छः, छः Slot गिन के डालना है और Slot पेपर लगा देना है। बस हो गया दोस्तों। फिर उसको थोड़ा एडजस्ट कर लेंगे, उसको थोड़ा दबा के साइज कर लीजिए। बस इस तरह हो गया दोस्तों। बस उसका सिरा इस तरह है। फिर उसको घुमा के एक रिंग टाइप का फोल्ड करके फिर उसका ऊपर वाला Slot में डालना है, माने एक से आठ, एक से छः हो गया पहला वाला, अरे ये एक सौ, एक से आठ उसका पहला वाला Slot में डालना हो। ये हो गया। उसको Slot पर पेपर लगा लेते हैं, नहीं तो खुल सकता है, खुल जाएगा। इसलिए दोस्तों हमेशा कॉइल डालने का बाद तुरंत Slot पेपर लगा देना चाहिए। ये हो गया। उस तरफ उसका ऊपर वाला Slot में लगा देंगे। ये हो गया। रनिंग फर्स्ट कॉइल इंस्टॉल हो चुका है। उसका ऊपर में Slot पेपर लगा देंगे और थोड़ा उसको साइज कर देंगे, थोड़ा दबा के साइज कर लीजिए। बस इस तरह हो गया दोस्तों। पहला जो रनिंग का पहला कॉइल कंप्लीट हो चुका है। फिर दूसरा कॉइल हम लेंगे, इंस्टॉल करेंगे। ये एक एक Slot छोड़ के एक से छः पहले देंगे, बीच में चार Slot छोड़ के डालेंगे एक से छः, है ना। ऊपर में एक एक कॉइल छोड़ के, एक एक Slot छोड़ के कॉइल डालेंगे, बस इस तरह। और चार कॉइल, चार Slot छोड़ के कॉइल डालेंगे। देखिए इस तरह हम लोग डाल देंगे। पहले ऊपर से एक Slot छोड़ के डाल देंगे और Slot पेपर लगा दीजिए इसमें। हो गया। ग्रीन Slot पेपर हो या वाइट हो, कोई भी हो, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता, बस लगा दीजिए। इस तरफ भी लगा दें, उसको एडजस्ट कर दीजिए थोड़ा सा। हाँ, फिर जितना बचा है उसको रिंग टाइप का फोल्ड करके फिर उसका अंदर हाँ डाल दीजिए। और उसका ऊपर में जो एक एक Slot छोड़ा था इसमें उसको डाल के Slot पेपर लगा देंगे दोस्तों। देखिए बहुत अच्छी तरह से चले जाए। सेकंड रनिंग कॉइल इंस्टॉल हो हो गया है। बस Slot पेपर भी लगा देंगे, हो गया। फिर दोस्तों इसमें उसको बांधने के लिए कॉटन टेप यूज करेंगे हम। उसको रनिंग कॉइल और स्टार्टिंग कॉइल के बीच में दूरी बनाने के लिए ये कॉटन टेप का हम यूज करते हैं। कॉटन टेप सिलाई कर देते हैं ताकि जो स्टार्टिंग कॉइल जब हम इंस्टॉल करेंगे तब दोनों के बीच में दूरी होना ज़रूरी है, नहीं तो जल जाएगा, कॉइल जल सकता है, इसलिए उसको हम कॉटन टेप से सिलाई कर दिया है। देखिए दोस्तों कितना अच्छी तरह से हो गया है और हम कंटिन्यूटी है कि नहीं उसको देख लेते हैं। हाँ ठीक है दोस्तों, अब, अब स्टार्टिंग कॉइल जो पहला कॉइल बनाया था उसको पहले इंस्टॉल करेंगे। ये फर्स्ट कॉइल है स्टार्टिंग का, ये एक, एक से छः बीच में चार Slot छोड़ के हम कॉइल डालेंगे और Slot पेपर लगा देंगे दोस्तों। हो गया, ताकि बॉडी से टच ना हो या बाहर ना निकले वायर। हो गया। इस तरफ भी हम Slot पेपर लगा देंगे। देखिए दोस्तों कनेक्शन एक ही तरफ से सारे कनेक्शन है। इसको थोड़ा फोल्ड करके फिर वापस वही प्रोसेस से डाल देते हैं, सेम प्रोसेस। इसको उसका ऊपर में जो एक एक Slot छोड़ा था वही Slot में डालेंगे, डाल के Slot पेपर लगा देंगे दोस्तों। बहुत आसानी से चले जाता है क्योंकि वायर बहुत कम है और Slot भी बड़ा है, तो परेशानी नहीं है डालने में, कोई परेशानी नहीं है। तो उसका ऊपर में Slot पेपर एक लगा दीजिए, हो गया। तो देखिए दोस्तों ये स्टार्टिंग का पहला कॉइल हो गया है और सेकंड कॉइल डालने जा रहा हूँ। ये पहला कॉइल स्टार्टिंग का पहला कॉइल हो चुका है, उसका इनर है और ये आउटर उसका साथ जुड़ा हुआ है। तो देखिए ये सेकंड कॉइल है, स्टार्टिंग का सेकंड कॉइल जिसमें हम लोग लूप छड़ा है। एक Slot ऊपर से छोड़ देंगे, एक एक Slot एक से छः हिसाब से हम डालेंगे। ये हो गया। अरे Slot पेपर फिर से लगा देते हैं। हर Slot में Slot पेपर लगाना ज़रूरी है दोस्तों। फिर उसको हम वही प्रोसेस से बाईं तरफ से इसे घुमा के फिर उसका ऊपर में जो एक एक Slot छोड़ा था उसमें डालेंगे। देखिए दोस्तों, ये इसमें डाल दिया है। और उसको दोस्तों इंसुलेशन निकलने के लिए थोड़ा सा वायर को जलाना पड़ता है, जला दीजिए, नहीं तो थोड़ा क्रॉस करके ब्लेड से निकल दीजिए। हम पहले जला लेते हैं, जलाने के बाद निकल देंगे उसका इंसुलेशन, ताकि करंट पास ठीक से करेगी। फिर उसको थोड़ा सा हम छील लेते हैं चाकू की सहायता से, थोड़ा छील लेने से अच्छा है। सारे ये थोड़ा थोड़ा ऐसे इंसुलेशन निकल जाएगा। ये देखिए दोस्तों, ये है पहला लूप, ये दूसरा लूप और ये तीसरा। तो, तो उसके बाद उसको दोस्तों थोड़ा सिलाई ठीक से अच्छी तरह से सिलाई करना चाहिए। सिलाई ना करने से इधर उधर हो जाएगा और वायर भी कट सकता है। आराम से हम उसको सिलाई कर लेते हैं धागे से। आप भी अपने हिसाब से धागा या कॉटन टेप से भी सिलाई कर सकते हैं। उसको अच्छी तरह से सिलाई करने का बाद उसमें वार्निश देंगे। वार्निश देकर अच्छी तरह से धूप में सुखा दिया हूँ दोस्तों, और उसके बाद फिटिंग कर रहा हूँ। अभी उसका जो चार नट है, चार नट को हम कस लेंगे चार कॉर्नर में, बस उसको अच्छी तरह से टाइट कर देंगे। हो गया दोस्तों। फिर इस तरफ टाइट करेंगे। ये नट सही तरह से टाइट करना ज़रूरी है, नहीं तो कोई नट लूज रह जाएगा तो मोटर जाम भी हो सकता है। इसलिए दोस्तों समान तरीके से चारों नट को टाइट करेंगे। <clears throat> थोड़ा सा मार रहेंगे, लूज हो गया। अभी फ्री घूम रहा, टेस्ट करेंगे दोस्तों कैसा आराम से घूम रहा है दोस्तों। देखिए सक्सेसफुल हो गया है। हम।